नमस्कान में रिनुका तो आप सबका मेरे यूटूब चैनल में बहुत बहुत स्वाबत है तो अगर आप टेस्ट में बढ़िया और बहुती कम साहित्य में बनने वाला ओयल फिर ऐसा नास्ता बनाना चाहते हो तो आज मैं आपको ऐसा ही मुली से बना एक नास्ता लेके आई ही हूँ जो आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आने वाला है तो चले श्टार करते आज का वीडियो तो यह रेसिपी बनाने के लिए मेनी हाँ दो कप किसा हुआ मुली लिया है तो आप यहां मुली की जगा आलू का भी इस्तिमाल कर सकते हो नहीं तो गाजर का भी इस्तिमा फिर इसमें आदा चमच हल्दी पौडर डणने है फिर उसके बाद इसमें आदा चमच धन्या पौडर डणने है फिर इसमें एक चमच गरम मसाला पौडर डणना है फिर इसमें स्वाद नुसार लाल मिर्च पौडर डणने है तो आप यहां स्वाद नुसार बारी कट के हुए हरी मिर्च का भी इस्तिमाल कर सकते हो फिर इसमें आदा कप बारी कट के हुए हरी धन्या डणने है फिर उसके बाद इसमें हमें दो कप गिहू का अटा डलना है तो आप यहाँ गिहू आटी की जगा बेशन का इस्तेमाल कर सकते हो नहीं तो चावल आटी का इस्तेमाल कर सकते हो नहीं तो आप इसमें मैईदे का भी इस्तेमाल कर सकते हो फिर हमें इसमें स्वादनुचा नमग डलना है फिर आखिर में अभी हमें इसमें दो चमच तेल डलना है तो मेने या थंडा ही तेल लिया है फिर इन सारे इंगडेंस को अच्छे तरह से मिक्स करना है तो हमें इसमें पानी का इस्तमाल बिल्कुल नहीं करना है तो यह जो मूली है उसमें है हमें इस आटे को गुन लेना है क्योंकि मूली में पानी का प्रवान ज़्याता रहता है तो अगर पानी कम पड़े तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हो तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और इस आटे को गुन लेना है तो इस तरह से हमें इस आटे को गुनना है तो ज्यादा हमें इसे पतला भी नहीं बनाना है तो उसके बाद आभी हमें इस आटे को पाच मिनिट के लिए ऐसे ही भिगने के लिए रख देना है तो यहाँ भी पाच मिनिट हो चुके है भी अच्छी तरह से भीग चुका है फिर हमें ग्यास पे एक दवारक ना है और इस आठे के इस तवे के उपर भी हमें पराठी रणने हैं अले नहीं आट रहा है तो पराठी रणने के बाद अभी हमें इने दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राइ कर लेना है तो एक तरफ से फ्राइ होने के बाद इसके उपर हमें चमच से तेल डालना है और पलड देना है तो इसी तरह ही इस पराटे को दूसरी तरफ से भी अच्छे तरह से फ्राइ कर लेना है तो अभी यहाँ पराटा यह दोनों तरफ से अच्छे तरह से फ्राइ हो चुका है तो आप इस तरह से ये मूली का नास्ता बना के दही के साथ अचार के साथ नहीं तो सिर्फ चाय कॉफी के साथ नास्ते में सर्व कर सकते हो नहीं तो आप इसे सिर्फ चाय कॉफी के साथ ऐसे भी दे सकते हो तो फिर आज के वीडियो में इतना है तो फिर से मिलते हैं और एक ने वीडियो में और इतने टेश्टी रेसिपी के साथ तो थैंक्स फ्रेंस वाचे मैं वीडियो